हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Saralbhasha चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं Bhagwat Geeta Part 2 की। भगवत गीता पार्ट 1 का जो वीडियो है वो ऑलरेडी मैंने अपलोड किया हुआ है, आपने देखा ही होगा। और जिन मित्रों ने नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं और मैंने लिंक दी हुई है, उसको क्लिक करेंगे तो आपको पार्ट 1 वीडियो मिल जाएगा। मेरा सजेशन है कि Bhagwat Geeta Part 2 जो आज का वीडियो है इसे देखने से पहले अगर आप पार्ट 1 देख लेंगे तो आपको और भी आनंद आएगा। फ्रेंड्स, भगवत कथा हम वहीं से उठाते हैं जहां हमने छोड़ी थी पार्ट 1 में। पांडवों और कौरवों की सेना आमने सामने खड़ी थी। युद्ध अभी शुरू नहीं हुआ था, पर किसी भी वक्त युद्ध शुरू हो सकता था। एक राजा की मैंने बात की थी, धृतराष्ट्र, भरत पुत्र धृतराष्ट्र। वो थे दृष्टिहीन, वह आध्यात्मिक रूप से भी दृष्टिहीन थे। तभी तो उनकी उपस्थिति में द्रौपदी का चीरहरण करने की कोशिश की Duryodhan ने और वो कुछ नहीं कर पाए। सच में वो दृष्टिहीन थे, लेकिन वो जानना चाह रहे थे कि क्या हो रहा है, कैसी तैयारी है उनके तरफ, कौरवों की तरफ कैसी तैयारी चल रही है। मोर इम्पॉर्टेंटली वो जानना चाह रहे थे पांडवों की तैयारी कैसी है, और उन्हें सारी जानकारी देने के लिए कौन इंसान मौजूद था, उसका नाम था संजय। अब आप पूछेंगे संजय कौन था? मैं थोड़ी डिटेल्स बताता हूँ आपको। संजय जो है धृतराष्ट्र के जो सारथी थे, रथ चालक, उनका पुत्र था। संजय बन गया था धृतराष्ट्र की आंखें। पल पल की जानकारी जो युद्ध की, वो धृतराष्ट्र को कौन बता रहा था? संजय। वो बता रहा था कि क्या-क्या तैयारियां हो रही हैं। एक अजीब सी घटना उस दिन घट रही थी। वो घटना बताने से पहले मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, सिर्फ एक प्रश्न, और उसका जवाब हम मिलके निकालेंगे। प्रश्न ये है कि भारतीय संस्कृति के हिसाब से एक राजा को सेनापति से मिलने जाना चाहिए या सेनापति को राजा से मिलने जाना चाहिए? मैं श्योर हूं कि आप यही बोलेंगे कि सेनापति को राजा से मिलने जाना चाहिए, लेकिन यहां पर उल्टी गंगा बह रही थी। आज राजा Duryodhan मिलने जा रहे थे अपने सेनापति से। उनका सेनापति कौन? उनका सेनापति Dronacharya.
वही Dronacharya जिसने सब राजपुत्रों को तीरंदाजी सिखाई थी, Arjuna को भी उन्होंने सिखाया था। और आप जानते होंगे एक, एकलव्य की कहानी। Dronacharya के बारे में थोड़ा नेगेटिव बताना चाहता हूं मैं, फिर positive भी बताऊंगा। पहले नेगेटिव बता दूं, ओके। नेगेटिव में क्या है कि एकलव्य जो है वो तीरंदाजी सीखना चाहते थे, लेकिन Dronacharya ने उसे किसी कारणों से एक्सेप्ट नहीं किया। तो क्या हुआ कि एकलव्य ने Dronacharya की एक मूर्ति बनाई, उसके सामने सीखा तीरंदाजी, वो एक्सपर्ट हो गए तीरंदाजी में। उसके बाद Dronacharya से मिलने गए तो Dronacharya को बड़ा आश्चर्य हुआ उनकी तीरंदाजी की स्किल्स देखकर। लेकिन Dronacharya ने उनसे गुरु दक्षिणा मांग ली। उन्हें लग रहा था कि अरे ये तो Arjuna से भी अच्छा निकल जाएगा, तो उन्हें मतलब नेगेटिव फीलिंग्स आ गई एकलव्य के लिए। और उन्हें एकलव्य से क्या बोला मालूम है आपको? एक तीरंदाज के लिए उसका अंगूठा सबसे इंपॉर्टेंट होता है। अगर राइट हैंडर है तो उसका अंगूठा सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर तीरंदाज का अंगूठा नहीं है तो तीर चलाएगा कैसे? आज ओलंपिक में कोई तीरंदाज जा रहा है, आप बोलोगे कि भाई तेरा अंगूठा दे दो मुझे, वो कभी नहीं दे पाएगा आपको। अंगूठा बहुत इंपॉर्टेंट होता है तीरंदाज के लिए। लेकिन Dronacharya ने सरप्राइजिंगली क्या कहा मालूम है फ्रेंड्स एकलव्य से कि तुम्हारा अंगूठा मुझे चाहिए गुरु दक्षिणा के रूप में। एकलव्य ने एक सेकंड भी देर नहीं की, उसी वक्त ही अपना अंगूठा काटा और Dronacharya को गिफ्ट कर दिया। ये थी बात एकलव्य की, गुरु शिष्य परंपरा। मूर्ति देखकर सीखा उसने, रियल सीखा ही नहीं था। फीलिंग देखो आप, गुरु शिष्य परंपरा भारत की क्या थी उस वक्त। लेकिन Dronacharya के लिए आपके मन में नेगेटिव विचार आ रहे होंगे, है ना? अच्छा, ये तो मैंने Dronacharya जी के बारे में थोड़ी डिटेल्स बताए। पहला रीज़न हम देख चुके हैं कि अजीब बात हो रही थी कि Duryodhan राजा मिलने जा रहे थे Dronacharya से, जो उनके सेनापति थे। इसके दो कारण थे। पहला कारण क्या था कि वो जाकर उनको समझाना चाह रहे थे कि Dronacharya जी आप धर्म अधर्म के चक्कर में मत पड़ना, आप धर्म संकट में मत आ जाना, आपके खिलाफ जो है आपका प्रिय छात्र होगा Arjuna, उस पर तीर चलाने से पहले आपका हाथ नहीं कांपना चाहिए। ये समझाने गए थे, पहली बात। दूसरी बात जो उन्हें समझाने गए थे Duryodhan, वो ये था कि धृष्टद्युम्न नाम का एक आदमी, जो धृष्टद्युम्न जो है वो द्रौपद का पुत्र है। अब द्रौपद कौन था? द्रौपदी के पिता। आप जानते हैं वही द्रौपदी जिनका चीरहरण की कोशिश हुई थी राजमहल में, कृष्ण भगवान बचाने आए थे, वही द्रौपदी, उनके पिता द्रुपद। द्रुपद की कट्टर दुश्मनी थी Dronacharya से। वो बिल्कुल भी Dronacharya को पसंद नहीं करते थे। इतनी दुश्मनी कि द्रुपद राजा जो द्रौपदी के पिता थे, उन्होंने एक यज्ञ किया और भगवान से प्रार्थना की कि ऐसा पुत्र पैदा हो कि जो Dronacharya को मार सके। तो ऐसा पुत्र पैदा भी हुआ उन्हें, उनके घर पे पैदा हुआ और उसका नाम जो है धृष्टद्युम्न था। वो पुत्र पैदा हुआ, वही धृष्टद्युम्न जो है वो पूरा जो पांडव खेमे में सारी व्यवस्था वही देख रहा था। युद्ध शुरू नहीं हुआ था अभी, युद्ध से पहले की व्यवस्था वही देख रहा था। तो Duryodhan यही बताने गए थे उनको कि अरे व्यवस्था तो उनकी बहुत अच्छी लग रही है, वो तो रियली तैयार है, क्योंकि धृष्टद्युम्न कर रहा था व्यवस्था सारी। अब एक और बात बताऊं, अब थोड़ी मतलब यहाँ पर उससे पहले बताऊं कि Duryodhan राजा डर गया था वो व्यवस्था देख के धृष्टद्युम्न की, बहुत ज़बरदस्त व्यवस्था कर रहा था पांडवों की तरफ से, थोड़ा डर गया था। तो दो कारण मैंने बताया Duryodhan क्यों मिलने गया Dronacharya से। अब Dronacharya की महानता की बात बताऊं, नेगेटिव तो मैंने बता दिया, एकलव्य की स्टोरी तो आपको समझ में आ गई है। Dronacharya महान भी थे। क्यों महान थे वो? क्योंकि जब उन्हें पता लग गया था कि धृष्टद्युम्न नाम का व्यक्ति ही उनका वध कर सकता है, जैसे कैसे कंस को पता लग गया था कि जो है कृष्ण भगवान उनकी हत्या कर सकते हैं, कितनी तकलीफें उन्होंने दी कृष्ण भगवान को, कृष्ण भगवान की बहनें थी उनको मार दिया और वो सब आकाश की तरफ उड़ गई, और कितनी प्रॉब्लम्स कंस ने पैदा की। आकाशवाणी हो गई थी, ऐसी आकाशवाणी थी कि Dronacharya को कोई मार सकेगा तो धृष्टद्युम्न ही है। उसके बावजूद भी धृष्टद्युम्न Dronacharya के पास ही शिष्य बन के आ गया था। अब आपको पता लग रहा है कि ये मेरा शिष्य जो है धृष्टद्युम्न, इसको मैं सब कुछ सिखा दूं तो अंत जो आकाशवाणी हुई है कि ये ही मेरी हत्या करेगा, कर सकता है, तो फिर इसको पैदा ही इसलिए किया गया है, इसके पिता ने इतनी यज्ञ करके इसको भगवान से मिन्नतें करके इसको पैदा किया है, तो फिर उन्हें नहीं सिखाना चाहिए। लेकिन Dronacharya ने ऐसा नहीं किया। वो एक ट्रू टीचर थे, सिर्फ एकलव्य का एक्सेप्शन है। उन्होंने सारे सीक्रेट्स बता दिए धृष्टद्युम्न को, खुद के ही मौत का सामान इकट्ठा कर लिया उन्होंने, ठीक है। लेकिन Dronacharya को ये भी था, जो Duryodhan डर रहे थे कि उनके सामने Arjuna आने वाले हैं। Arjuna की वो घटना तो आपको पता ही है, Arjuna उनका प्रिय शिष्य कैसे बना ये आपको बताता हूँ मैं। एक्चुअली क्या हुआ था, एक मछली उन्होंने लगाई थी पेड़ पर Dronacharya जी ने, सारे राजपुत्र आए थे और राजकुमार आए थे, और एक एक करके उन्होंने पूछा था कि तुम बताओ कि तुम्हें क्या दिख रहा है। तो किसी ने कहा कि मुझे मछली दिख रही है, किसी ने कहा मुझे जंगल दिख रहा है, किसी ने कहा गुरुजी आप दिख रहे हैं, किसी ने कहा मुझे तीर और कमान दिख रहा है। लेकिन तो किसी ने ऐसा भी कहा कि मछली दिख रही है। लेकिन जब उन्होंने Arjuna से पूछा तो Arjuna ने कहा कि गुरुजी मुझे सिर्फ मछली की आँख दिख रही है, और जो तीर चलाया और सीधे हिट हुई बुल्स आई पे, बुल्स आई पे मतलब सीधे तीर निशाने पे लगा, और इसलिए Arjuna की महानता है। हाँ, तो यही कहानी है महाभारत की, युद्ध की। तो आज हमारी कथा हम यहीं पर समाप्त करते हैं। तो आज हमने यही समझा कि एक राजा सेनापति से मिलने क्यों गया था। आज हमने ये समझा कि Dronacharya में positive क्या था और नेगेटिव क्या था। आज हमने ये समझा कि Arjuna जो है वो Dronacharya के प्रिय छात्र क्यों बन गए, कैसे बन गए, ठीक है। अच्छा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, और मेरा ये जो वीडियो है अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर देना। अगर आपको लगता है कि जानकारी जो मैंने दी है आपको, जो कथा मैंने सुनाई है, ये आपके फ्रेंड्स को भी अच्छी लग सकती है, तो मेरे वीडियो को शेयर कर देना, बेल आइकन को ज़रूर हिट कर देना, उससे आगे जो पार्ट थ्री आने वाला है वो आपको जल्दी ही मिल जाएगा। ओके, सो आज की कथा यहीं समाप्त करते हैं मित्रों। जय श्री कृष्ण।